Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट के बारे में। तो अगर आपने हमारा इससे पिछले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके उसको देख लीजिए, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उस पर्टिकुलर वीडियो में हमने एक इंट्रोडक्शन दिया था कि लीगल सर्विस अथॉरिटीज असल में होती क्या है और इस एक्ट को पढ़ने से पहले आपको उसके बारे में क्या पता होना चाहिए। अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो इस वीडियो लेक्चर को हम शुरू करते हैं। इस वीडियो लेक्चर में हम क्या करेंगे, लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट जो है उसको हम पढ़ेंगे और उसको पूरी तरह से डिकोड करके अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर लेंगे। साथ ही साथ इस पूरे एक्ट को हम इस वीडियो लेक्चर सीरीज में खत्म कर देंगे। ज्यादा से ज्यादा हम तीन से चार वो वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इस एक्ट को खत्म कर देंगे। हम चाहते तो आपके लिए एक, एक या डेढ़ घंटे की मैराथन क्लास ला सकते थे इस एक्ट को खत्म करने के लिए, लेकिन मुझे वो तरीका सही नहीं लगता, ताकि उसके लिए आपको एक पूरे वीडियो को देखना पड़ता है किसी माइन्यूट से डिटेल को भी पढ़ने के लिए। ये वीडियो लेक्चर सीरीज आपको हेल्प करेगी। अगर आप एग्जाम के टाइम भी रिवाइज करना चाहते हैं तो आप एक स्पेसिफिक टॉपिक का लेक्चर खोल के उसको देख के अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। अगर बात करी जाए एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से तो ये एक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये एडीपीओ में भी आता है, कई बार एडीजे के सिलेबस में भी है। छत्तीसगढ़ एडीपीओ की अगर एज स्पेसिफिक बात करें तो इसका केवल चैप्टर थ्री, फोर और सिक्स आता है। चैप्टर थ्री बात करता है सालसा के बारे में, जिसको हम आगे देखेंगे। चैप्टर फोर बात करता है कौन कौन से लोग लीगल सर्विस के लिए एलिजिबल हैं, और चैप्टर सिक्स बात करता है लोक अदालत के लिए। लेकिन हम इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर सीरीज में पूरे के पूरे एक्ट को पढ़ेंगे, तो आप इसके जो वीडियो लेक्चर्स आएंगे उसको आप फॉलोअप में रखिएगा। और बिना ज्यादा देरी के हम शुरू करते हैं क्या, इस एक्ट को पढ़ना। ठीक है सर, तो हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं sir legal service authorities act, जिसका ईयर क्या है 1987। अगर आपको इसका एक बैकग्राउंड चाहिए तो आप हमारा पिछला वीडियो लेक्चर देखिए, उसमें आपको पूरा बैकग्राउंड मिल जाएगा कि ये कैसे एग्जिस्टेंस में आया, उससे पहले क्या हैपनिंग्स हुई और इसमें क्या-क्या बॉडीज काम करती हैं। इस एक्ट को पढ़ने से शुरू करने से पहले मैं आपको सिर्फ ये बता देना चाहता हूं कि कौन-कौन सी बॉडीज हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर, के बारे में हमें पता होना चाहिए। तो कौन-कौन सी बॉडी है सर? सबसे एपेक्स बॉडी जो इसके नीचे काम करती है वो है नालसा, जो कि किस बारे में बात कर रही है, नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी, जो कि यहां पे लिखा हुआ है। उसके नीचे काम करती है सालसा, जो कि एक स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी है, हर स्टेट में एक होती है। उनके नीचे काम करते हैं डालसा, जो कि डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी है, वो हर डिस्ट्रिक्ट में एक होते हैं। और इनके हायर कौन होता है, सालसा, और सालसा के ऊपर इकलौती देश की कौन है, नालसा। और एक है टी एल एस सी, ये क्या है, taluka legal services committee, authority नहीं। कमेटी और अथॉरिटी में क्या फर्क है? अथॉरिटी जो नाम से ही क्लियर है, पिछले वीडियो लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था। अथॉरिटी मतलब वो चीज जिसमें कोई अथॉरिटेटिव पावर हो, लेकिन लीगल सर्विस कमेटी का मतलब यह है कि ये अथॉरिटी के नीचे काम करेगी और इसका काम केवल ये होगा कि लीगल एड और लीगल एड की स्कीम्स को अच्छी तरीके से इंप्लाई करना, जो चीजें हो रही हैं, जो ऑलरेडी प्रोग्राम्स रन हो रहे हैं, उनकी स्मूथ फंक्शनिंग के लिए, उनकी रीच को बढ़ाने के लिए टीएलएससी यानी कि तालुका Legal Service कमेटी का एस्टैब्लिशमेंट किया जाता है। क्या ये हर डिस्ट्रिक्ट में होनी कंपलसरी है? नहीं, ये डिस्क्रिशनरी चीज है, होना होगा तो होगा, नहीं होना होगा तो नहीं होगा। ये चीज एक ऐसी चीज है, यानी ये वो बैकग्राउंड है जिसके बारे में आपको शुरुआत से पता होना चाहिए इस एक्ट को पढ़ने से पहले। ठीक है सर, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। किसमें आगे बढ़ेंगे हम? हम आगे बढ़ेंगे ये पढ़ने के लिए कि सर हम इस पर्टिकुलर एक्ट में पढ़ने क्या वाले हैं। तो जैसा कि हमें पता है चैप्टर वन जो कि हर एक्ट में होता है, जिसमें हम क्या पढ़ते हैं, उसका शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट और डेफिनेशन क्लॉज दी होती है हमेशा। फिर चैप्टर टू में हम क्या पढ़ेंगे, नेशनल Legal Service Authority. तो आज हम चैप्टर वन और टू को डील करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ एडीपीओ के जितने भी स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं उनको मैं ये बता दूं कि आपके लिए जो रेलेवेंट पोर्शन है वो है चैप्टर थ्री, जिसमें हम बात करी गई है स्टेट Legal Services Authority की। उसके बाद है चैप्टर फोर जिसमें बात करी गई है लीगल सर्विसेज किन किन को दिया जाएगा उसके बारे में, और चैप्टर सिक्स जो कि बात करता है लोक अदालत की। ज्यादा बड़ा ये एक्ट नहीं है, अगर आप इसको देखेंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ सेक्शंस कितने हैं, केवल थर्टी। ठीक है सर, तो आज के हम इस एक्ट को शुरू करते हैं और आज हम शुरू करेंगे चैप्टर वन से जो कि दिया हुआ है यहाँ पे। और क्या पढ़ेंगे इसमें, इसमें हम पढ़ेंगे शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट, कमेंसमेंट और साथ ही साथ पढ़ेंगे डेफिनेशन क्लॉज को। तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं हमारा आज का चैप्टर वन। ठीक है, तो जरा नजर यहाँ पे डालते हैं। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि कोई एक एक्ट है जो Legal Service अथॉरिटीज नाम से जाना जाएगा, जिसका कमेंसमेंट इसलिए किया गया है ताकि वो जस्टिस को और इक्वल अपॉर्चुनिटी को जस्टिस के मामले में दे। ये हम ऑलरेडी इंट्रोडक्शन में पढ़ चुके हैं, यानी इसका सार हमने इससे पिछले वाले वीडियो में ऑलरेडी डील कर लिया था। अगर फिर भी समझना है आपको तो Legal Service Authority बात करता है इक्वालिटी बिफोर लॉ की, यानी कि एक अमीर से अमीर और गरीब से गरीब आदमी दोनों के पास लॉ के सामने अपॉर्चुनिटी इक्वल होनी चाहिए, यानी न्याय सबके लिए, सब तक न्याय पहुंचे। अब जो गरीब है उस तक न्याय पहुंचना जरा मुश्किल है क्योंकि थोड़ा महंगा हो सकता है, हो सकता है उसको अपने राइट्स के बारे में ना पता हो, हो सकता है उसके पास इतने फाइनेंशियल ग्राउंड्स ना हो, इतनी फाइनेंशियल रीच ना हो उसकी कि वो कोर्ट्स को अप्रोच कर सके। तो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट माना जाएगा, इसीलिए इस पर्टिकुलर अथॉरिटी की, इस पर्टिकुलर स्कीम की, इस पर्टिकुलर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत हुई जो इस पर्टिकुलर वे में काम करता है। पहला सवाल यहीं से, सवाल ये है सर कि आपको जैसे कि पता है, हम सबको पता है कि एक 1987 जो है, यहाँ पे 1987 नाम का शब्द लिखा हुआ है। ठीक है सर, अब मुझे ये बताइए कि ये क्या है? 11 अक्टूबर 1987, एक डेट नीचे जो हम कमेंसमेंट की पढ़ेंगे वो हमें पता है। ये डेट बताइए 11 अक्टूबर 1987 क्या है? ये डेट होती है जिस दिन से उनको क्या मिला हो, प्रेसिडेंट का एसेंट मिला हो। प्रेसिडेंट का एसेंट जिस दिन मिलता है वो डेट बेयर एक्ट में यहां लिखी होती है, यानी कि 11 अक्टूबर 1987 को प्रेसिडेंट का एसेंट मिल गया था। किसको? Legal Service Authorities Act 1987 को, एक्ट नंबर 39 ऑफ 1987। यहां से आपका पहला क्वेश्चन बनता है, ये क्वेश्चन आ सकता है एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस में कि प्रेसिडेंट से एसेंट इस पर्टिकुलर एक्ट को किस डेट को मिली थी। ठीक है सर, समझ गए। शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट की तरफ आगे अगर बढ़ें तो हम इस एक्ट को पढ़ते हैं किसके नाम से, ये हमें पहले से पता है sir. This act may be called Legal Service Authorities Act 1987, 1987 का Legal Service Authorities एक्ट ये कहलाएगा। It extends to whole of India. ये तीन स्टार क्यों लगे हुए हैं? क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर जो था वो हमें पता है, हर एक्ट में हम देखते हैं कि जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था। कौन से ईयर में आया था सर? 2019 में। क्या आया था? जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था, जिसके तहत जम्मू कश्मीर को भी इंडिया का पार्ट मान लिया गया, जैसे आप सबको पता है इसके बारे में तो। ठीक है सर, ये भी क्लियर है, यानी कि हमें सेक्शन वन का पार्ट वन क्लियर है, पार्ट टू क्लियर है। पार्ट थ्री के बारे में बात करते हैं, ये थोड़ा बच्चों को कंफ्यूज कर देता है, इसको पढ़िए क्या कह रहे हैं। It shall come into force on such date as the central government may by notification appoint, and different dates may be appointed for different provisions of this act and for different states, and any reference to commencement in any provision of this act in relation to any state shall be constructed as a reference to the commencement of that provision in that state. अब इसको जरा सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे बॉडीज क्या काम कर रही हैं, नालसा जो कि क्या है, नेशनल Legal Service Authority है, उसके नीचे काम कौन कर रहा है, सालसा जो कि स्टेट Legal Service Authority है। तो ये एक्ट जब कमेंसमेंट में आया ना, इसका कमेंसमेंट का ईयर आप यहाँ पे लिख लीजिए, ये है 11 नवंबर 1995, ये इसका डेट ऑफ कमेंसमेंट है। लेकिन यहाँ पे जो पर्टिकुलर पार्ट लिखा हुआ है ना डिफरेंट स्टेट्स का, इस, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, क्योंकि सालसा जो है ना अलग अलग स्टेट में बनाना था तो उसका कमेंसमेंट ईयर अलग अलग हो सकता था, इसलिए यहाँ पे ये बोला गया है कि जिस दिन सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी उस दिन ये फोर्स में आ जाएगा। लेकिन जो अलग अलग स्टेट के लिए सालसा बनेंगे, इसीलिए क्यों, क्योंकि ये डिफरेंट प्रोविजंस में दिए हुए हैं इस एक्ट के, इसीलिए कहा गया कि जो डिफरेंट प्रोविजंस इस एक्ट के वो अलग अलग डेट में भी कमेंसमेंट में आ सकते हैं। अब इसका मतलब क्या है, 11 नवंबर 1995 को पूरा का पूरा एक्ट जो है कमेंसमेंट में आ गया था सिवाय चैप्टर थ्री के, यानी कि जो चैप्टर थ्री है यहां पे मैं लिख देता हूं, ये पार्ट थ्री में दिया है, चैप्टर थ्री को छोड़ के जो पूरा एक्ट था वो हमारा 11 नवंबर 1995 को कमेंसमेंट में आ गया था। इसको आपको ध्यान रखना है, आपके रिस्पेक्टिव स्टेट का कौन सा डेट ऑफ कमेंसमेंट था वो आप देख सकते हैं, आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है सर, डेफिनेशन क्लॉज पे आते हैं, जल्दी से डेफिनेशन को पढ़ लेते हैं। डेफिनेशन में ऐसा कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको पता होनी चाहिए। क्या है केस? केस मतलब कोई भी ऐसी चीज सर जो सूट या प्रोसीडिंग हो जो किसी कोर्ट में पेंडिंग हो, सूट या प्रोसीडिंग जो किसी कोर्ट में पेंडिंग हो वो केस कहलाएगा। सेंट्रल अथॉरिटी, इसके बारे में पढ़ लेना जरूरी है। क्यों जरूरी है सर? सेंट्रल अथॉरिटी इसलिए क्योंकि आमतौर पे जब बच्चा सीधे बेयर एक्ट को खोलता है तो उसको ऐसा लगता है सेंट्रल अथॉरिटी पढ़ के कि शायद सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करी जा रही है, लेकिन नहीं, सेंट्रल अथॉरिटी किसके बारे में बात कर रहे हैं? नालसा के बारे में। यानी इस पूरे एक्ट में आगे जब आप पढ़ेंगे, अभी हम भी देखेंगे उसको, जहां कहीं भी शब्द सेंट्रल अथॉरिटी लिखा हुआ है तो हम उसको क्या मान लेंगे? नालसा मान लेंगे। ठीक है सर। और उसी तरह आपको एक मिल जाएगा डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी और एक मिल जाएगा स्टेट अथॉरिटी। डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को हम मानेंगे डालसा और स्टेट अथॉरिटी को हम मानेंगे सालसा। ये कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में क्लियर किए। देखिए यहाँ लिखा हुआ है central authority means National Legal Service Authority constituted under section three, यानी हमें एक बात और पता चल गई कि सेक्शन थ्री में नालसा बना है।
नालसा का जिक्र जो है वो सर सेक्शन थ्री में हुआ है। कोर्ट हम सबको पता है सर, लॉ के स्टूडेंट्स है, पता है हमें, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। Court means a civil, criminal, revenue court और includes any tribunal और any other authority constituted under any law for the time being in force to exercise judicial और quasi judicial functions. यानी यहाँ पे आप कोर्ट के एम्बिट से समझ लीजिए, एनी कोर्ट, इसका मतलब ये है, अगर थोड़ा अपने वाइडर पर्सपेक्टिव से आप समझने की कोशिश करें, वाइडर पर्सपेक्टिव ये कह रहा है कि कोर्ट मतलब कोई भी कोर्ट, यानी कि लीगल सर्विसेज जो हैं, यानी लीगल एड का जो प्रोग्राम है वो इस कंट्री की किसी भी कोर्ट तक एक्सटेंड होता है। यही यहाँ पे कहने का मतलब है। डेफिनेशन क्लॉज से हम जितना वाइडर पर्सपेक्टिव में समझ पाए। डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी मैंने आपको बताया था, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी मतलब क्या, डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority. इसको मैं इतना जोर देके क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही आएगा आपके एमसीक्यू में कि सेंट्रल अथॉरिटी की पावर्स क्या है, इनमें से कौन सी पावर जो है वो सेंट्रल अथॉरिटी की नहीं है, और आप उसको कंफ्यूज कर जाएंगे किससे, सेंट्रल गवर्नमेंट से, जबकि आपको उसको समझना है क्या, नेशनल Legal Service Authority. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। High court legal services committee. अब आप बोलेंगे कि सर आपने हमें बताया नालसा, सालसा, डालसा, टालसा, ये high court legal service committee क्या है? तो मैं आपको बता दूं, हाई कोर्ट एक लीगल सर्विस, हर हाई कोर्ट में एक लीगल सर्विसेज कमेटी होगी और हर नालसा मतलब सॉरी सुप्रीम कोर्ट में भी एक क्या होगी, लीगल सर्विसेज कमेटी होगी, जो कि supreme court legal services committee होगी। अथॉरिटी और कम, आ, कमेटी में मैंने आपको एक फर्क बताया था कि अथॉरिटी के पास एक अथॉरिटेटिव पावर होती है, जबकि कमेटी उसी अथॉरिटी के पावर के नीचे बनी हुई एक कमेटी है जो उसके ऑर्डर्स पे काम करेगी, उसके दिए हुए प्रोविजंस पे, रूल्स एंड रेगुलेशंस पे काम करेगी। तो इसी तरह काम करती है। हर हाई कोर्ट के पास एक लीगल सर्विस कमेटी होगी जो केवल उस पर्टिकुलर हाई कोर्ट के लीगल सर्विसेज के काम को देखेगी। ठीक है sir, high court legal services committee constitute under article sorry section eight A. तो एट ए को जब हम देखेंगे तो हम इसके बारे में पढ़ेंगे। लीगल सर्विस क्या है सर? लीगल सर्विस आपको बहुत समझाया था मैंने लास्ट वाले वीडियो लेक्चर में। Includes rendering of any service in the conduct of any case और other legal proceedings before any court और अथॉरिटी और tribunal to giving the advice of any legal matter. यानी कि लीगल सर्विस वो है कि लॉ से रिलेटेड किसी भी प्रकार की सर्विस, किसी भी टाइप का वेलफेयर करने के लोगों के लिए जो सर्विस प्रोवाइड करी जाए उसको हम लीगल सर्विस के एम्बिट में मानेंगे। लोक अदालत क्या है? लोक अदालत मींस लोक अदालत ऑर्गेनाइज अंडर चैप्टर सिक्स। अब देखिए कितना प्यार से लिख दिया उन्होंने कि लोक अदालत क्या है, अगर पढ़ना है तो चैप्टर सिक्स पे जाइए चुपचाप, जो कि हमारे सिलेबस में भी है, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट। तो हम जब इसको चैप्टर सिक्स को डील करेंगे तब हम देखेंगे लोक अदालत के बारे में। अगर अभी आपको छोटा सा ब्रीफ जानना है तो वो सिर्फ इतना है कि लोक अदालत में दोनों पार्टीज के बीच में बैठ के एक तरह का कॉम्प्रोमाइज करवाया जाता है। लोक अदालत का डिसीजन बाइंडिंग होता है, वो किसी भी और हायर कोर्ट ऑफ लॉ में अपीलेबल नहीं होता है। एक फॉर्म ऑफ एडीआर है। एडीआर का फुल फॉर्म नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे। ठीक है sir. Notification means notification published in order to official gazette. Official gazette क्या होता है सर? जो सरकार का एक तरह से सरकार का न्यूज़पेपर कह सकते हैं, गजेट में जिस तरह से इंफॉर्मेशन निकलती है, तो नोटिफिकेशन का कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे ऑफिशियल गजेट से है। ठीक है सर, समझ गए।
उसके बाद और क्या है सर हमारे पास? और हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है prescribed means prescribed by rules made under this act. Prescribed का मतलब है rules made under this act. और क्या है सर? एफ एफ किस बारे में बात कर रहा है? Regulation means regulation made under this act. Obvious सी चीजें हैं ये सारी। स्कीम का मतलब क्या है? Scheme means any scheme framed by central authority. अब यहाँ देखिए, जब भी शब्द आएगा स्कीम, यानी कि जिक्र हुआ किसी भी स्कीम का, तो वो कोई ऐसी स्कीम के बारे में बात कर रहे हैं जो सेंट्रल अथॉरिटी, स्टेट अथॉरिटी या डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी ने बनाई हो for the purpose of giving any provision of this act. इस एक्ट के अंदर दिए हुए किसी प्रोविजन को फुलफिल करने के लिए जब भी कोई स्कीम बनाएगी तो वो माना जाएगा, स्कीम शब्द का नाम माना जाएगा सेंट्रल अथॉरिटी, स्टेट अथॉरिटी और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी से। समझने वाली बात क्या हुई? मैंने आपको अथॉरिटी और कमेटी के बीच में फर्क बताया था। यहाँ पे कहीं कमेटी लिखा है क्या? इसका मतलब यह है कि कोई भी स्कीम फॉर्मेशन अथॉरिटी ही कर सकती है, जैसा मैंने आपको बताया था। यहाँ पे taluka legal service committee, supreme court legal service committee, high court legal service committee का जिक्र कहीं पे भी नहीं किया गया है। इसलिए नहीं किया गया क्योंकि उनका काम केवल यह है कि ये जो ती, तीनों अथॉरिटीज है ना, सेंट्रल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, इन लोगों के जो बनाए हुए रूल्स, रेगुलेशंस और प्रोविजंस है, स्कीम्स है, उनको फुलफिल करना है अपनी कमेटी के द्वारा। ठीक है सर। स्टेट अथॉरिटी आपको पता है, स्टेट Legal Service Authority के बारे में जिक्र है। स्टेट गवर्नमेंट कौन है? स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट तो भाई हर स्टेट के हैं, सीएम होते हैं, उनकी अपने मिनिस्टर्स होते हैं, सीरीज ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, वो स्टेट गवर्नमेंट होगा। लेकिन यूनियन टेरिटरी में क्या है? अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट जो इंसान होंगे, आर्टिकल 239 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं यूनियन टेरिटरीज में, जैसा आपको पता है पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, इस तरह से। तो वहां पे जो होंगे वो स्टेट गवर्नमेंट उनको भी, यानी अगर आगे इस एक्ट में कहीं स्टेट गवर्नमेंट लिखा हो और जिक्र हो रहा हो अंडमान निकोबार का या लक्षद्वीप का या पौंडीचेरी का, तो आपको समझ लेना है कि वहां के जो एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किए गए हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो अपॉइंट किए गए हैं, उनके बारे में चर्चा हो रही है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। और क्या हमारे पास पढ़ने लायक? Supreme court legal service committee आ गया। अभी तक हमने high court legal service committee पढ़ा था, supreme court legal service committee आ गया। ये क्यों होता है, कैसे होता है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए हम सिर्फ इतना समझ लें कि supreme court legal service committee वो कमेटी है जो कि बनाई जाती है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो कि जैसे high court legal service committee है उसी तरह वो सुप्रीम कोर्ट के मैटर्स में बात करेगी। सेक्शन थ्री ए में दिया हुआ है, और जैसा मैंने आपको बताया था तालुका Legal Service Committee इलेवन ए में दिया हुआ है, जो कि बात करता है हर तालुका की। ठीक है सर। आ, उसके बाद आते हैं हम चैप्टर टू पे। चैप्टर टू किस बारे में बात कर रहा है? Constitution of national legal legal service authority, जिसका सेक्शन थ्री बात कर रहा है। यानी कि याद रखने वाली चीज क्या है, नालसा कॉन्स्टिट्यूट हुआ है सेक्शन थ्री के अंडर में, यानी कि सेक्शन थ्री हमें याद रखना है किस पर्पज से, कि नालसा उसी सेक्शन के अंडर में बना है। Constitution of national legal service authority, यही सबसे मेन अथॉरिटी है, एपेक्स है। अब इसमें क्या कह रहा है, द सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया। Constitute a body to be called as NALSA यानी National Legal Service Authority to exercise the powers and perform the functions conferred or assigned to the central authority under this. देखो यहीं पे सेंट्रल अथॉरिटी आ गया, अब यहीं कंफ्यूज हो जाओगे कि यहीं पे नेशनल Legal Service Authority भी दिया हुआ है, यहीं पे सेंट्रल अथॉरिटी भी दिया हुआ है, दोनों कॉन्टेक्स्ट रेफर कर रहे हैं किसको, नालसा को ही कर रहे हैं अंडर दिस एक्ट, ठीक है। The central authority shall consist of, अब ये इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया, यहाँ पे देखिए सेंट्रल अथॉरिटी में होगा कौन। अभी हमें पता चल गया कि सर नालसा नाम की एक बॉडी बन गई है, एक नालसा नाम के बॉडी बन गई है, अब उसमें कौन रहेगा, Chief Justice of India shall be patron in chief, यानी कि जो इंडिया के चीफ जस्टिस हैं, अभी कौन है, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, और वो कौन होंगे, इसके पैटर्न इन चीफ होंगे। एक बात आप जान लीजिए कि जो पैटर्न इन चीफ होता है ना, patron in chief as such कोई बहुत ज्यादा प्रॉपर एग्जीक्यूटिव पावर्स होल्ड नहीं करता। Patron in chief is just like an adviser, a senior adviser. Real काम होता है किसका, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन का, जिसको हम नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे। तो अभी कौन है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ये एक्स मतलब ये जो पोस्ट है आपकी, ये बाय वर्च्यू मिलती है, यानी कि इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आ, इसमें आपके पास कोई डिस्क्रिप्शन है कि इसको देनी है इसको नहीं देनी है। कोई भी इंसान जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होगा वो बाय वर्च्यू बन जाएगा क्या, पैटर्न इन चीफ किसका, नेशनल Legal Service Authority का। बी क्या कह रहा है, अ सर्विंग और रिटायर्ड जज कहाँ का, सुप्रीम कोर्ट का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाया जाएगा। कौन बनाएगा, प्रेसिडेंट बनाएंगे। लेकिन एक और बात बता दूं, यहाँ पे कह रहा है सुप्रीम कोर्ट का कोई भी एग्जिस्टिंग जज या रिटायर्ड जज क्या बनेगा, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन। जो रियल पावर जो होती है ना, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के पास ही वेस्टेड होती है रियल पावर। लेकिन एक प्रैक्टिस है जो कि कोडिफाइड नहीं है, लेकिन एक प्रैक्टिस है कि जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बाद जो नेक्स्ट होते हैं सीनियर मोस्ट जज, सेकंड जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, उनको बनाया जाता है क्या, executive chairman of National Legal Services Authority. अभी कौन है, जस्टिस संजय किशन कौल। आप जाके सर्च कर सकते हैं, जस्टिस एस के कौल जो है इस वक्त कौन है, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है नालसा के, और उनका काम यही है कि वो पॉलिसीज और रूल्स जो है इससे रिलेटेड बनाएंगे और जो फॉर्मेशन करेंगे, और रियल पावर इन्हीं के पास वेस्टेड होती है। उसके बाद क्या है, अदर मेंबर्स के बारे में बात करी गई है, such member and other members possessing such experience qualifications जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट बता सकती है, वो government in consultation with the Chief Justice of India, क्योंकि Chief Justice of India patron in chief है, इसीलिए उनकी कंसल्टेशन से सेंट्रल गवर्नमेंट नालसा में क्या करेगी, ऑफिसर्स और मेंबर्स को अपॉइंट करेगी। ठीक है सर। अब ये थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट है, यानी ये दो इंपॉर्टेंट थे, मेंबर्स तो हमें पता है होते हैं, थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट है। किस बारे में बात कर रहा है ये, ये बात कर रहा है एमएस, एमएस मतलब मेंबर सेक्रेटरी, यहाँ देखिए लिखा हुआ है। ये क्या कह रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है shall in consultation with the Chief Justice of India appoint a person to be member secretary of the central authority, यानी नालसा का एक मेंबर सेक्रेटरी होंगे जो possessing such experience and qualification as the chairman of central authority may prescribe by that government. यानी कि चेयरमैन, चेयरमैन कौन है, ये एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, यानी कि संजय किशन कौल साहब बताएंगे कि हमारा मेंबर सेक्रेटरी के लाने के लिए क्या एक्सपीरियंस की जरूरत है, और may be assigned him by executive chairman of the authority. और या जो एग्जीक्यूटिव जो चेयरमैन है अथॉरिटी के, वो जो भी उनको काम देंगे, जो भी उनको वर्क प्रोफाइलिंग देंगे, वो मेंबर सेक्रेटरी होंगे। अभी मेंबर सेक्रेटरी कौन है? दिल्ली जुडिशियल सर्विसेज की एक डिस्ट्रिक्ट जज हैं, वो इस वक्त नालसा की मेंबर सेक्रेटरी है। और मोस्टली ऐसा देखा जाता है कि डिस्ट्रिक्ट जज लेवल के इंसान को ही क्या बनाया जाता है, नालसा का मेंबर सेक्रेटरी बनाया जाता है, जो कि सेक्रेटरी होते हैं। ठीक है, फिर terms of office and conditions relating thereto member and the member secretary of the central shall be as may prescribed by the central government. यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी कि उनका टर्म ऑफ सर्विस कितना रहेगा, कैसा रहेगा, लेकिन सब चीज़ें किससे होंगी, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के कंसल्टेशन से होंगी, क्योंकि वो कौन है, पैट्रन इन चीफ है, यानी कि चीफ एडवाइजर टाइप है, वो बहुत बड़ी पोजीशन होल्ड कर रहे हैं। ऑल्दो ज़्यादा अथॉरिटेटिव वो काम नहीं करते हैं, ज़्यादातर अथॉरिटेटिव पावर वेस्टेड है एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के अंडर में। ठीक है sir. Central central authority may appoint such number of officers and other employees as may be prescribed by the central government. यानी अदर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज के बारे में बात कर रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करेगी। इस पूरे एक्ट में ध्यान रखिए कि नालसा के बारे में जब भी जिक्र होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करेगी, किससे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कंसल्टेशन से। ठीक है सर। सिक्स नंबर पे बात करते हैं, the officers and other employees of central government allowances, वो इंटाइटल्ड होंगे उस सैलरी और अलाउंसेस के जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में दी गई है। इसमें भी ऐसा हमारे पास कुछ ज़्यादा समझने जानने लायक नहीं है। अब एक चीज़ और है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं और उनकी जो सैलरी है, उनके जो अलाउंसेज हैं, उनकी जो पेंशन्स हैं, वो सारे कहाँ से आएंगे, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, क्योंकि सेंट्रल बॉडी है ये। इसके बारे में आई होप आपको पता हो कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या होता है। तो उनके जितने भी फंड्स हैं वगैरह हैं वो सब आएंगे वहां से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। ठीक है, और देखते हैं, all orders and decisions of the central authority shall be authenticated by the member secretary. यानी कि जो मेंबर सेक्रेटरी, जैसा आप सबको पता है, आप कभी भी देखते होंगे किसी भी मिनिस्ट्री का कोई भी ऑर्डर आता है तो उसमें एक अंडर सेक्रेटरी का साइन होता है। क्या अंडर सेक्रेटरी वो ऑर्डर निकालता है? नहीं, ऑर्डर निकालते हैं वो मंत्री या उस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के कौन, सेक्रेटरी। लेकिन वो पावर वेस्टेड है किसके पास, अंडर सेक्रेटरी के पास, कि ऑर्डर पे अथॉरिटेटिव सिग्नेचर होगा अंडर सेक्रेटरी का। उसी तरह से यहाँ पे ये पावर दी गई है मेंबर सेक्रेटरी को या किसी और मेंबर को, किसी और ऑफिसर को जो सेंट्रल अथॉरिटी का हो और उसको ये अथॉरिटी दी गई हो सीनियर ऑफिसर यानी कि एग्जीक्यूटिव चेयरमैन द्वारा कि आप हमारे जो भी ऑर्डर स्कीम या जो भी हम निकालेंगे उसको आप साइन करके अथॉरिटेटेड करेंगे, यानी कि अथॉरिटी उसमें वेस्ट करेंगे कि हाँ ये बात सही है, ठीक है सर। और ये जो है authorities by executive chairman of the authority, ठीक है, यानी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जो ऑफ द अथॉरिटी उनके पास ये अल्टीमेट पावर है, वही वेस्ट करते हैं ये पावर, और आमतौर पे किसके पास रहेगी, मेंबर सेक्रेटरी के पास रहेगी। ठीक है सर। नो एक्ट और प्रोसीडिंग, अब देखिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये नाइन्थ पॉइंट जो है ना बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये कह रहा है कि सर कोई भी ऐसा ग्लिच, ग्लिच शब्द का इस्तेमाल मैं क्यों कर रहा हूं, आप देखिए पढ़िए इसको, no act or proceeding of the central authority shall be invalid, यानी कि कोई भी ऐसा कार्य, कृत्य, स्कीम, पॉलिसी इनवैलिड इसलिए घोषित नहीं कर दी जाएगी merely on the ground of the existence of any vacancy In or any defect in the constitution of central authority. यानी कि उन्होंने ये बोला कि कभी भी कोई भी वैकेंसी अगर रह गई या कभी भी कोई भी ग्लिच रह गया, कोई प्रॉब्लम रह गई किसमें, नेशनल Legal Service Authority के आ, बनाने में, यानी कि नेशनल Legal Service Authority के कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई भी टाइप का प्रॉब्लम रह गई, कोई डिफेक्ट रह गया, तो आप उसको इनवैलिड घोषित नहीं कर दोगे केवल इसी बेस पे। क्यों? क्योंकि आप कोई प्रोविजन बना रहे हैं, कोई केस लड़ा जा रहा है, मान लो लीगल सर्विस की तरफ से कोई वकील आया जो लीगल एड से मिला था उस पर्टिकुलर पर्सन को, उसने लड़ा नालसा के अंडर में, और उसके बाद जो है उस पर्सन को क्या कर दिया गया, इनवैलिड मान दिया गया कि उसका केस लड़ना ही गलत है क्योंकि नालसा का कॉन्स्टिट्यूशन ही गलत है। तो इस टाइप की चीज़ों को प्रिजर्व करने के लिए ये पर्टिकुलर क्लॉज ऐड किया गया। थ्री ए को देखते हैं, जैसा मैंने आपको बताया Supreme Court Legal Services Committee. अब एक कॉन्सेप्ट को आप समझिए, हर स्टेट का एक क्या है, सालसा है, हर डिस्ट्रिक्ट में एक डालसा है। अगर हम माने कि एक डिस्ट्रिक्ट है नोएडा नाम का, बड़ा शहर है, वहां पे एक डालसा होगा, यानी कि नोएडा का जो सेशंस कोर्ट है उसके पास उसका अपना एक डालसा है, यानी कि वो डालसा मैटर डील कर रहा है केवल नोएडा सेशंस कोर्ट के, लेकिन हाई कोर्ट तो उत्तर प्रदेश का इकलौता है इलाहाबाद, और उसकी बेंच है अलग अलग। तो अब इलाहाबाद के जो स्पेसिफिक मैटर्स हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो लीगल सर्विसेज पहुंचानी है लोगों को, नीडीज को पहुंचानी है, वो उन तक कैसे पहुंचाई जाएगी? क्योंकि सालसा जो है, सालसा को तो नोएडा को भी देखना है, इलाहाबाद को भी देखना है, लखनऊ को भी देखना है, आजमगढ़ को भी देखना है, रामपुर को भी देखना है, तो इसीलिए केवल हाई कोर्ट में लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाए, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन हुआ Legal Services Committee का। कहाँ की? Supreme Court Legal Services Committee. ये मैंने एग्जांपल आपको हाई कोर्ट का दिया, वही सेम चीज है सुप्रीम कोर्ट पे, क्योंकि नालसा तो सारे सालसास को भी संभाल रहा है, डालसास भी उसके अंडर में है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का स्पेसिफिक संभालने के लिए कि सुप्रीम कोर्ट में जो लीगल एड का प्रोग्राम है वो सही से दिया जाए, लीगल एड का प्रोग्राम एग्जीक्यूट किया जा सके, उसके लिए बना Supreme Court Legal Services Committee. इसका काम क्या है सर? ये एक द सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि नालसा जो है वो क्या करेगा, वो एक कमेटी बनाएगा Supreme Court Legal Services Committee नाम का, for purpose of exercising such suspense in next part, such powers and performing such functions as may be determined by the regulations made by, यानी कि नालसा ही बताएगा कि सर आपकी क्या फंक्शंस हैं, क्या पावर्स हैं और आपको किस तरह से काम करना है और नहीं करना है। ठीक है सर। अब ये कमेटी के कौन मेंबर्स होंगे? एक सिटिंग जज होंगे कहाँ के, सुप्रीम कोर्ट के। यहाँ पर रिटायर्ड नहीं बोला क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की कमेटी है तो एक सुप्रीम कोर्ट के जज इसके चेयरमैन होंगे। ठीक है सर। और उसके बाद जैसा मैंने आपको बताया मेंबर्स, हम सबको पता है भाई एक जज बन गए चेयरमैन, लेकिन वो काम करवाएंगे किससे, मेंबर से ही सो करवाएंगे ना, और भी बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स होते हैं, तो वो सब चीजें होंगी, वो हमें पता है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी क्या क्वालिफिकेशंस को, मेंबर्स को नहीं। ठीक है सर। और क्या है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, यानी कि chief justice of India patron in chief थे नालसा के, और यहाँ पे भी supreme court legal service committee के भी वो क्या हैं, जल्दी से देखिए। Shall appoint a person to be the secretary of the committee possessing such experience and qualification as may be prescribed by the central government. यानी यहाँ पे भी हम एक तरह से मान सकते हैं कि वो पैटर्न इन चीफ टाइप की एक पोजीशन होल्ड कर रहे हैं और दोनों पोजीशंस अलग हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है एक सेक्रेटरी बताएंगे जो कि सच एक्सपीरियंस एंड क्वालिफिकेशन होगा जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी, ठीक है। और उसके बाद क्या है, the terms and office and other condition relating thereto the member and the secretary of the committee shall be such as may be determined by the regulation made by the central. यानी नालसा बताएगी कि वो मेंबर और सेक्रेटरी कौन होंगे, किस प्रकार होंगे, कौन लोग हो सकते हैं, कौन लोग नहीं हो सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद कमेटी जो है वो नंबर ऑफ ऑफिसर्स को क्या कर सकती है, एम्प्लॉय करेगी, और अदर एम्प्लॉयज़ को भी क्या करेगी, एज अ एम्प्लॉयर बन के अपने अंडर में रिक्रूट करेगी, क्योंकि उसकी स्मूथ फंक्शनिंग के लिए उस चीज़ की ज़रूरत है। और क्या है, the officers and other employees of the committee shall be entitled to such salary, जो कि कहाँ से आएगी, shall be subject to other condition service as may be prescribed by the central government in consultation with the Chief Justice of India. यानी कि चीफ जस्टिस बताएंगे उनकी सैलरीज कहाँ से आएंगी, कितनी आएंगी, कैसे आएंगी। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमें सिर्फ ये समझना है कि नालसा का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे हुआ। हमें सिर्फ ये पता होना चाहिए कि एक supreme court legal service committee नाम की बॉडी एग्जिस्ट करती है जो नालसा की तरह अथॉरिटेटिव तो नहीं है, लेकिन उसका काम है सुप्रीम कोर्ट में लीगल सर्विस के प्रोग्राम्स को अच्छी तरह से एग्जीक्यूट करना और न्याय सबके लिए का जो हमारा प्रिंसिपल है वो सब तक न्याय पहुंच जाए, ठीक है। फंक्शंस को देख लेते हैं सर फिर फटाफट। फंक्शंस किस बारे में बात कर रहे हैं? फंक्शंस बात कर रहे हैं, देखते हैं। The central authority shall perform all of the all or following the functions, यानी कि सारे या इनमें से कुछ फंक्शंस को सेंट्रल अथॉरिटी परफॉर्म करेगी, ठीक है। पहले तो क्या है, पॉलिसीज एंड प्रिंसिपल्स बनाएगी। किसके लिए बनाएगी? लीगल सर्विस के बनाएगी, ताकि वो इस एक्ट के प्रोविजन को कॉम्प्लीमेंट कर पाए। और क्या बनाएगी? Most effective and economical schemes, यानी कि ऐसी स्कीम जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव हो और इकोनॉमिकल हो। इकोनॉमिकल शब्द का इस्तेमाल क्यों किया? क्योंकि गरीब लोगों के लिए है और ये बहुत बड़े मासेस तक पहुंचाना है। हमारी देश की मेजॉरिटी पॉपुलेशन आज भी गरीब है। अगर आप इसको नहीं समझ पा रहे तो हम जब सेक्शन 12 को पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा कि ऐसा क्यों माना जा रहा है, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो महीने का कुछ कमा रहे होंगे अच्छा अमाउंट, लेकिन फिर भी वो अभी तक हमारी सोसाइटी में इतना अच्छे से अपने आप को स्टैब्लिश नहीं कर पाए हैं कि वो सारी चीज़ों को, इतने बड़े बड़े लीगल प्रिंसिपल्स को या हमारे लीगल रीच को प्रॉपरली रीच कर पाए, अपनी रीच को मैक्सिमाइज कर पाए, ठीक है सर। उसके बाद क्या है, Utilize the funds at its disposal and make appropriate allocation of funds to the state authorities and यानी कि यहाँ हमें एक बात और पता चली कि अपने फंड्स का यूटिलाइजेशन करना है डिस्पोजल वाले का, और अप्रोप्रिएट एलोकेशन करना है किसको, सालसा और डालसास को, यानी कि नालसा जो है वो स्टेट Legal Service Authorities और डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authorities को फंड भी एलोकेट करता है, ठीक है सर। टेक नेसेसरी स्टेप्स, ठीक है, नेसेसरी स्टेप्स लेंगे सर, किसके लिए? Social justice of litigation with regard to consumer protection, environment protection और any other matter of special concern, ठीक है सर।
For the weaker sections. इस बात को ध्यान रखिएगा, लीगल सर्विस का पूरा प्रिंसिपल किस पे आता है, वीकर सेक्शंस पे आता है of the society. And for this purpose give training to social workers in legal skills, यानी कि सोशल वर्कर्स को, यानी अभी तक हमें लग रहा था कि सिर्फ लीगल एड ही पहुंचा रहा है, अब हमें इसको पढ़ के ये समझ में आया कि सोशल वर्कर्स को लीगल अवेयरनेस और लीगल स्किल्स को फैलाने का काम भी नालसा करता है। ठीक है, ऑर्गेनाइज लीगल एड कैंप्स, इसके फंक्शंस के बारे में देखें, स्पेशली इन रूरल एरियाज, क्यों? क्योंकि वहीं पे वो पॉपुलेशन ज़्यादा है जिसको सबसे ज़्यादा लीगल एड की ज़रूरत है। स्लम्स और labour colonies with the dual purpose of educating the weaker section of the society as to their rights as well as encouraging the settlement of dispute through Lok Adalat. यानी कि आपको उन गरीब एरियाज में जाना है, उन लोगों तक जाना है जिनको सबसे ज्यादा जरूरत है, वीकर सेक्शन के पास जाना है और दो पर्पज से काम करना है। पहला, उनको लीगली अवेयर करिए कि उनका राइट है, कितनी अच्छी बात है, उनको पहले तो उनके लिए राइट बनाया गया, उसके बाद ये भी काम दिया गया कि आप उनको अवेयर करिए कि उनका ये राइट है, और उसके साथ ही साथ उनको ये भी काम दिया गया कि उनके बीच में अगर कोई डिस्प्यूट है तो एडीआर मैकेनिज्म से, यानी कि लोक अदालत के थ्रू उनके डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की भी कोशिश करी जाए। और ये कोशिश आपको घर घर जाके करनी है। कैसे करेंगे? ये लीगल एड कैंप लगा के करेंगे सर, ऐसे नहीं कर देंगे आप कहीं भी जाके, या उनको आप जबरदस्ती बुलाएंगे कि आप ट्रकों में भर के आइए और हम यहाँ पे आके कोर्ट में ही आपका मामला सेटल करेंगे, तो इस पर्टिकुलर एक्ट का पर्पज ही फुलफिल नहीं हो पाएगा। इनकरेज करना है किसको? Settlement of dispute by way of negotiation, arbitration and conciliation. इन तीनों में कुछ फर्क होता है क्या? अगर आपको नहीं पता है तो आप बताइएगा, हम आपको समझाएंगे। अभी के लिए हम सिर्फ इतना समझते हैं कि उनको इनकरेज करना है किस बारे में, कि कोर्ट से बाहर सेटलमेंट को इनकरेज करना है, यानी कि आपको फालतू में कोर्ट में जाके एक प्रोलॉन्ग पीरियड के लिए लीगल बैटल लड़ने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ बाहर अपने मैटर को सेटल कर सकते हैं। ठीक है सर, और क्या है हमारे पास पढ़ने के लिए? Undertake and promote research in the field, यानी रिसर्च भी करना है आपको। किसके लिए? इस फील्ड में रिसर्च करनी है कि जो सर्विसेज हैं गरीबों के लिए उसको और इफेक्टिवली कैसे उन तक पहुंचाया जा सके। ठीक है सर, समझ में आ रहा है हमें अब धीरे धीरे कि क्या वो कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं। ठीक है, और क्या दिया हुआ है? और दे रहा है to do all things necessary for the purpose of ensuring commitment of to the fundamental duties to the citizen under part four A of the constitution, यानी कि पार्ट फोर ए में जो फंडामेंटल ड्यूटीज दी हुई हैं उनके कमिटमेंट सिटीजन्स में बढ़ाने के लिए भी आपको वो फंक्शन करना है ताकि वो जो कमिटमेंट है वो लोगों में एनहांस हो, लोग उसको पढ़ें, लोग उसके बारे में जानें और उसके लिए काम करें। एक और देखो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज, क्योंकि अथॉरिटी है तो इसके पास क्या है, मॉनिटर करने का और इवेल्युएट करने का, किसका, लीगल एड प्रोग्राम्स के इंप्लीमेंटेशन का, यानी implementation of legal aid programmes at periodic interval, जो नालसा, सालसा, डालसा और कई जगहों पे टीएलएससी यानी कि तालुका Legal Service कमेटी चला रही है, उन प्रोग्राम्स का क्या एलोकेशन है, उनका इवैल्यूएशन क्या है, उनका इंप्लीमेंटेशन अच्छा है कि नहीं। इसलिए आप अपने स्टेट में कभी भी देखेंगे स्टेट Legal Service Authority में तो वहाँ रेगुलर विजिट्स होती है, नालसा के जो ऑफिसर्स हैं उनकी वर्कशॉप्स और प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज कराई जाती है नालसा के साथ क्लब। नालसा की एक अपनी जनरल मीटिंग होती है साल में एक बार, जिसमें अलग अलग स्टेट्स के चीफ जस्टिस और वहाँ की सालसास के मेंबर्स आते हैं, डालसा के मेंबर आते हैं। ये सब इसीलिए ताकि वो इवेलुएट कर पाएँ, इंप्लीमेंटेशन को देख पाएँ, उन लोगों की बातों को कनेक्ट कर पाएँ और समझ पाएँ कि हाँ उनके पास अगर कोई दिक्कत आ रही है तो क्या हम उसको रिजॉल्व कर सकते हैं।
इस पर्पज से ये बनाया गया। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब ज़्यादा नहीं बचा है, इसको हम फटाफट देखते हैं और हम अपना आज का इस टॉपिक को खत्म कर देंगे। ठीक है सर, और किस बारे में बात कर रहा है? और ये कह रहा है provide grants in aid of specific schemes, यानी कि नालसा जो है वो ग्रांट भी प्रोवाइड करेगा, ग्रांट प्रोवाइड करेगा for specific scheme to various voluntary social service institutions and state and district authorities, यानी कि सालसा और डालसा को तो करेगा, सोशल सर्विस इंस्टीट्यूशंस को भी करेगा, यानी कि एनजीओज की बात यहाँ पे करी जा रही है। और साथ ही साथ उन्होंने क्या बोला, जो लीगल सर्विस के इंप्लीमेंटेशन के लिए जो भी स्कीम्स चल रही हैं उनके लिए भी आप क्या करेंगे, फंड एलोकेट। यानी नालसा एक बहुत बड़ी बॉडी है, वो सिर्फ सालसा और डालसा पे काम नहीं कर रही है, सालसा और डालसा को मॉनिटर करेगी, उनके लिए प्रोविजंस बनाएगी, उनके इंप्लीमेंटेशन कैसे हो रही है उसको देखेगी, उनको फंड्स देगी, लेकिन उसके साथ ही साथ जो एनजीओज हैं या इस डोमेन में काम करने वाली बाकी ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके लिए भी फंड रिलीज करेगी, उनको भी इंकरेज करेगी, अपने साथ जोड़ेगी और इस इंप्लीमेंटेशन को बहुत लार्ज स्केल पे करेगी। ठीक है, और क्या पढ़ा हमने? और हमने देखा कि develop in consultation with the Bar Council of India programmes, यानी कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया के साथ ऐसे प्रोग्राम्स को बनाना है, किसके साथ बनाना है, क्लिनिकल लीगल एजुकेशन के लिए, यानी कि जो लीगल एड क्लिनिक्स होते हैं, लीगल एड सेल्स होती हैं, उसको डेवलप करने के लिए promote guidance and supervision to establishment of working of legal services clinics. अगर आपके यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन में ऐसा होगा तो आपको पता होगा लीगल एड क्लिनिक या लीगल सर्विसेज क्लिनिक बनाए जाते हैं, उसके लिए भी बात करेंगे कहाँ पे, इन यूनिवर्सिटीज, लॉ कॉलेजेस। और ये किसके थ्रू होगा, बार काउंसिल के। बार काउंसिल क्यों सर? क्योंकि जितने भी लीगल एजुकेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वो सब गवर्न होते हैं किससे, बार काउंसिल ऑफ इंडिया से। बार काउंसिल अप्रूवल देता है तभी आपकी यूनिवर्सिटी या आपका कॉलेज या आपका इंस्टीट्यूशन लॉ पढ़ा सकता है, लाइसेंस बार काउंसिल से मिलता है। तो सुप्रीम बॉडी चूंकि बार काउंसिल है इसीलिए उनके कंसल्टेशन से कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशंस के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाइए ताकि legal aid clinic and cell etcetera बनाए जा सके। ठीक है सर, और क्या है, take appropriate measure in spreading legal literacy and legal awareness, यानी जो भी अलग स्टेप्स हैं आपको जो लग रहा है समय के साथ आप वो स्टेप उठाइए ताकि आप लीगल अवेयरनेस और लीगल लिटरेसी इस देश में बढ़ा सकें। ठीक है, make special efforts, special efforts करिए सर। ठीक है, किस बारे में करिए special efforts? To enlist the support of voluntary social welfare institutions working at the grassroots level, particularly among scheduled castes and scheduled tribe, women and rural and urban labor, यानी कि scheduled caste, scheduled tribe, women, rural and urban labour के लिए आप स्पेशल एफर्ट्स लगाइए। यहाँ पे जिक्र किया गया। सोचिए अगर बेयर एक्ट में स्पेशल एफर्ट लिखा हुआ है तो इसका मतलब है वो चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा फोकस होकर नालसा इस डोमेन में काम करे और लोगों को जोड़े अपनी मेन स्ट्रीम से और उन तक लीगल एड पहुंचाए। जो वीकर सेक्शन है हमारा, schedule caste, schedule tribe, women and rural and urban labours जो हैं उनके लिए यहाँ बात करी गई है अर्बन लेबर्स की भी। अर्बन लेबर्स वो भी हैं जिन ज, जो आप लेबर के कॉन्टेक्स्ट से समझ रहे हैं, और वो भी हैं जो लोग दिन रात जाके ऑफिसेस में काम कर रहे हैं, उनकी सैलरी महज सात आठ हज़ार की है, यानी उतनी कम है जितनी एक किसी बड़े घर के किसी हाउस हेल्प को मिल जाता है, उससे भी कम पैसा वो ऑफिसेस में जा जाके सुबह नौ से शाम को नौ बजे तक बैठ रहे हैं, कमा रहे हैं, उनके पास इतने पैसे नहीं है। कहने को तो वो सोसाइटी में एक रिस्पेक्टेबल सोसाइटी में रह रहे हैं, ऐसा माना जा रहा है कि उनके पास पैसा है, लेकिन असल में वो भी गरीब हैं, उनके पास भी इतना अफोर्ड करने के लिए पैसा नहीं है कि वो जस्टिस को अवेल कर सकें। ठीक है, coordinate and monitor the functioning of state authority, district authority, Supreme Court Legal Service Committee, High Court Legal Service Committee, Taluka Legal Service Committee and voluntary social service institutions. यानी कि कोऑर्डिनेट तो करना ही है, इनके साथ साथ इनको मॉनिटर करना है। मॉनिटर शब्द को हाईलाइट कर लीजिए, किसको? इसके नीचे की सारी बॉडीज को, SALSA, DALSA, Supreme Court Legal Service Committee, High Court Legal Service Committee और तालुका लीगल सर्विस कमेटी, और जो सोशल वेलफेयर इंस्टीट्यूशन है यानी एनजीओ एक्सेट्रा जो इस डोमेन में काम कर रहे हैं, उन सब के साथ कोऑर्डिनेट करिए और उनको साथ ही साथ क्या करिए, मॉनिटर करते रहिए सर, कि अगर कुछ गड़बड़ करें तो हमें बताइएगा। बस ये इसी इसी के बारे में कह रहा है। और उसी के साथ साथ कह रहा है किस बारे में, कि आपने उनको गाइडेंस भी टाइम टाइम पे देती रहनी है। अब यहाँ से हमारा आखिरी सेक्शन आ गया, जो आ गया सेक्शन फाइव का, जो कह रहा है central authority to work in coordination with other agencies in the discharge of its function under this act. Central authority यानी कि नालसा जो है वो और गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज का, यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस जो कि यहाँ लिखा हुआ है, universities and other engage work promoting the, ये जो भी इंस्टीट्यूशन लीगल सर्विसेज के डोमेन से एंगेज हुआ है टेम्परली या परमानेंटली, उसके साथ नालसा एंगेज होगा, उनको मॉनिटर करेगा, उनको गाइड करेगा और उनके साथ कोऑपरेशन करेगा। तो यहाँ हमारा वीडियो एंड होता है, जहां हमने पढ़ा चैप्टर वन एंड टू किसका, लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट 1987 का, जिसमें हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने सेक्शन वन में देखा उसका डेट ऑफ कमेंसमेंट क्या था और उसका नाम क्या है। ठीक है सर, हमने इतना समझ लिया। उसके बाद हमने डेफिनेशन क्लॉज में सारी डिटेल्स को पढ़ा। फिर हम आए सेक्शन थ्री पे, जिसमें नालसा कैसे बना उसके बारे में बात करेगी। फिर हमने ड्यूटीज एंड फंक्शंस को देखा। फिर हमने फिफ्थ में बात करी किसके बारे में, सेंट्रल अथॉरिटी की। और इसी बीच में हमने एक और चीज़ के बारे में बात करी जिसको आप मिस नहीं कर सकते, वो है Supreme Court Legal Services Committee, जो कि दिया हुआ था सेक्शन थ्री ए में। इसके अगले वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे किस बारे में, इसके अगले वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी, यानी कि चैप्टर थ्री से हम शुरू करेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एडीपीओ के सिलेबस के लिए। और अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो नालसा, सालसा, लोक अदालत, यही तीन है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। आप आगे के वीडियो लेक्चर्स के लिए हमें फॉलो अप कर सकते हैं। प्लेलिस्ट ऑलरेडी आपको यूट्यूब में मिल जाएगी, उसी में आपके वीडियो लेक्चर्स अपलोड होते रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।